हेलो, जैसा कि आप लोग जानते हो कि 1357 Cyclooctatetraene Antiaromatic होना चाहिए क्योंकि इसमें एट पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं जो four n four n pi electron rule follow करता है, साइक्लिक होता है, प्लेनर होता है, कॉन्जुगेटेड होता है। लेकिन ये Antiaromatic नहीं होता है, ये क्या हो जाता है, Nonaromatic हो जाता है। Antiaromatic कंपाउंड में स्ट्रेन होता है, इसमें 15 डिग्री बॉन्ड एंगल स्ट्रेन होता है। तो ये स्ट्रेन को रिलीज करने के लिए किसमें चेंज हो जा, किसमें चेंज हो जाता है, Nonaromatic कंपाउंड में। और ये क्या हो जाता है, जब इसकी शेप चेंज हो जाती है तो नॉन प्लेनर हो जाता है। शेप क्या हो जाती है इसकी, टब शेप। और इसका जो बॉन्ड एंगल होता है वो, वो 122 डिग्री स्टे हो, हो जाता है। तो अपने स्ट्रेन को कम करने के लिए शेप चेंज कर लेता है, इसलिए आप क्या कहोगे कि सी ओ टी साइक्लो ऑक्टाटेट्राइन क्या होता है, Nonaromatic होता है।